हेलो दोस्तों, devotion institute में आप सभी का स्वागत है। सीबीटी वन में जितने भी बच्चे पास हुए हैं उन सबको असीम शुभकामनाएं। आपको मालूम है रिजल्ट जोन वाइज मिला है, आपके मार्क्स के नॉर्मलाइजेशन के बाद मिला है। मैं आपको बताना चाह रहा हूं, जैसे हम लोगों ने सीबीटी वन में मैथ्स की सीरीज चलाई थी तीस में से तीस, रीजनिंग में तीस में से तीस, और आप देखेंगे कि आपके जो भी पेपर हुए उन सब में लगभग सारे प्रश्न उन्हीं से थे जो हम लोगों ने अपनी क्लास में डिस्कस किए। अब सीबीटी टू के लिए मैं बात करूं, देखिए मैं रिजल्ट के बारे में डिटेल्स अभी नहीं बताना चाहता, आप जानते हैं, आप जोन वाइज railway की साइट पर जाकर अपना कट ऑफ देख सकते हैं। railway ने कट ऑफ ऑलरेडी जारी कर दिया है। मैं आपसे बात कर रहा हूं आगे की, सीबीटी टू का एग्जाम चौदह से अठारह फरवरी के बीच शेड्यूल्ड है, लगभग एक महीने का समय बाकी है। मैं आपको बताना चाहता हूं इस एक महीने में हम लोग devotion institute आपको क्या सर्वोत्तम तैयारी कराने वाला है, एब्सोल्युटली फ्री। चाहे आप कितना भी पेड कोर्स लें तो भी आपको वो चीज नहीं मिलेगी जो आपको आने वाले दिनों में इस एक महीने में सीबीटी टू के लिए क्लास मिलने वाली है। आज का सेशन मैं आपसे अभी दस पंद्रह मिनट पूरी योजना बताता हूं। जैसा मैंने आपको पहले कहा था, रिजल्ट आते ही मैं आपसे बात करूंगा। मैं यही वेट कर रहा था सारी जोन्स की कट ऑफ आ जाए फिर मैं बात करूं। जरा ध्यान दीजिएगा, देखो अगर मैं आपसे बात करूं, अभी दो काम कर सकते हैं हम लोग। एक हम बात करेंगे क्वांटिटी, एक क्वालिटी। अभी हमें स्मार्ट अप्रोच की जरूरत है। हम बात करेंगे, आप बहुत अच्छे से जानते हैं यह समय कोर्स करने का नहीं, कोर्स को पॉलिश करने का है। और जैसा मैंने आपको पहले ही कहा, जब हम लोगों ने NTPC सीबीटी वन की तैयारी की थी तो मैंने आपको साथ के साथ बताया था कि आपको सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के प्रिपरेशन चल रही है। अभी मैं आपको बताऊंगा सीबीटी टू के लिए आपको कैसे कैसे आपको इन तीस दिन में, देखिए आप संकल्पबद्ध हो जाइए, ये जो आने वाले तीस दिन है, थर्टी डेज, इसमें आपको अपना सर्वोत्तम देना है। देखिए एक चीज मैं आपको जरूर कहूंगा, बाई चांस जिन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ, आप सिर्फ ये देखिए कि जितना कट ऑफ गया आप उससे कितना दूर है, कहां पर क्या कमी रह गई, उसको दूर करके आगे फिर तैयारी करने की कोशिश कीजिए कुछ और एग्जाम्स के लिए, क्योंकि आपको मालूम है जीवन आगे बढ़ने का नाम है। इसी तरह से देखिए मैं आपको अनाउंस करूंगा एक दो दिन में group d का एग्जाम जो आपको मालूम है ट्वेंटी थर्ड फेब से है, उसके लिए भी क्लासेस और जो टेस्ट है, स्पेशली टेस्ट, वो किस तरह से होंगे, जरा ध्यान दीजिएगा। देखो मैंने जो आपका सीबीटी टू के लिए प्रपोज किया है, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, सीबीटी टू के लिए आपकी जो मंडे है, मंडे यानी कि देखिए सत्रह तारीख, आज शनिवार है पंद्रह जनवरी, मैं परसों मंडे की बात करूं तो सत्रह जनवरी मंडे को आपकी ये जो mock test है वो शुरू होने वाले हैं। वो कैसे होंगे मैं आपको बताता हूं। आपको चार वीक का समय मिलता है। कितने वीक्स का? चार वीक्स का, क्योंकि चौदह से अठारह फरवरी आपका सीबीटी टू शेड्यूल्ड है, तो आपको चार वीक पूरे पूरे मिलेंगे। तो <coughs> मैंने जो प्लान किया है वो ये किया है, हर मंडे और ट्यूसडे, हर मंडे और जो ट्यूसडे है उसको आपको मैथ्स का mock test मिलेगा। किसका mock test बता रहा हूं मैं आपको? mock test किस चीज के लिए बताइए? मैथमेटिक्स के लिए। आपको मैं कोशिश करूंगा ऐसा करवाने की कि आपको जो mock test मिले ये लगभग वैसा ही मिले जैसा आपको एग्जाम में मिलने वाला है। आप जानते हैं अलग अलग लेवल के लिए अलग अलग कट ऑफ्स हैं, है कि नहीं? आप जरा ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिन्होंने मल्टीपल लेवल के लिए अप्लाई किया था, उनको मल्टीपल एग्जाम देने पड़ सकते हैं। हालांकि रेलवेज ने अभी इसके बारे में बहुत ज्यादा क्लियर नहीं किया है, जरा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं यहां बात करूं, ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे छोड़िएगा, थर्सडे की बात करते हैं। थर्सडे और फ्राइडे, थर्सडे और फ्राइडे ये दो दिन आपको mock test मिलेगा। कहीं का बताइए, mock test होगा रीजनिंग का और आपके पेपर का नाम है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग। अब आप देखिए, ध्यान दीजिएगा, मैं क्या करूंगा, चूंकि इसमें पैंतीस क्वेश्चंस हैं, मैथ्स में पैंतीस क्वेश्चंस हैं, आपके रीजनिंग में भी पैंतीस क्वेश्चंस हैं, आपके जो जीके के पचास बच गए जिसमें Computer का और Science का बड़ा रोल है, मैं उसकी भी बात आपसे करता हूं। मैं कोशिश करूंगा पूरा हम लोग टारगेट रखें कि हम अपने लेवल पर तो एक सौ बीस की तैयारी करें, और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा कि रीजनिंग में और मैथ्स में पूरी कोशिशों की पैंतीस में से पैंतीस आपको लगता नहीं आएंगे। आप अपनी तैयारी ऐसे कीजिए, आप जानते हैं देखिए अभी कट ऑफ उतनी नहीं गई जितनी हम सोच रहे थे, उससे थोड़ी ज्यादा गई। हालांकि यह भी बहुत क्लियर है कि ये नॉर्मलाइजेशन के बाद है। तो आपको मैं कई बार बोलता हूं क्लासेस के अंदर, अगर आप पास होने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो बहुत मुश्किल है, आपको एग्जाम को टॉप करने की तैयारी करनी चाहिए। अब देखिए क्या होगा, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, आपका मैं एक व्यूज जानना चाहता हूं, वो क्या कि ये पैंतीस प्रश्न जो मैथ्स के हैं तो मैं आपको सीधा पैंतीस करवा दूं या फिर क्वेश्चंस के साथ साथ उसकी रेलिवेंट चीजें आगे पीछे की थोड़ी सी डिस्कस कर लें, तो उससे क्या होगा, एक तरह से आपका कोर्स बहुत ही शॉर्ट में तमीज से रिवाइज सा हो जाएगा। जैसे एक टाइप का क्वेश्चन किया, उसमें थोड़ा प्लस माइनस करके और क्या बन सकता है वो भी हम बात कर लें। तो इसीलिए मैंने रखा है, अगर पैंतीस क्वेश्चन करने में बहुत ज्यादा वक्त लग रहा होगा, करने में वक्त नहीं लगेगा, समझाने में, डीप में जाने में, लॉजिक जाने, क्योंकि आप जानते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है mock test नहीं, <coughs> सॉरी, पेपर को कम समय में करना आना चाहिए, यानी कि आपकी स्पीड बहुत ज्यादा होनी चाहिए और एक्यूरेसी भी मेंटेन होनी चाहिए। तो मैं आपसे बात करूंगा हर प्रश्न को जो एग्जाम में आने वाला है, और मैं उम्मीद करता हूं जो हमारा सीबीटी वन था उससे लेवल हम डेढ़ गुना और दो गुना रखेंगे इन mock test का। जो आपको एग्जाम में मिलेगा वो इसके अंदर ही मिलेगा, ऐसी मेरी पूरी कोशिश होगी। तो हम क्या करेंगे, एक mock test को दो पार्ट में कर सकते हैं और यहां पर भी ऐसा कर सकते हैं। तो चार वीक का टाइम मिलेगा, चार mock test हम लोग बात कर सकते हैं मैथ्स के, और चार mock test हम बात कर सकते हैं रीजनिंग के, यानी कि जनरल इंटेलिजेंस के। आप कोशिश कीजिएगा इनमें कोई भी चीज आपसे मिस ना हो। सोलह दिन हम mock test करेंगे, वीक में चार दिन, दो दिन मैथ्स, दो दिन रीजनिंग और चार वीक यानी कि सोलह क्लासेस। इसके अलावा भी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप किन किन चीजों पे कौन कौन से चैप्टर्स हैं, कौन कौन सी चीजें हैं जहां पर आपको और डिस्कशन चाहिए। तो बीच बीच में हमारी और क्लासेस खूब सारी आती रहेंगी। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कैसे तैसे जैसे हम लोगों का सीबीटी टू में भी पॉजिटिव रिजल्ट आना चाहिए। अब जरा देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा आपको जो जरूरी है। देखो, मैं आपको ध्यान दीजिए मेरी बात पर, मैं आपको जो जो mock test कराता जाता हूं उसमें जो जो क्वेश्चन जिस जिस चैप्टर से रेलिवेंट है, आप उसकी डीप में जाने के लिए ऑलरेडी जो devotion institute का यूट्यूब चैनल है उसकी प्लेलिस्ट पर जाइएगा। मैं आपको हल्का सा एक मिनट में गाइड कर देता हूं। तो उस में क्या होगा कि अपन को mock test में बहुत ज्यादा वक्त नहीं दे सकते, इन डीप नॉलेज मिलेगी आपको। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के एक पूरी आपको प्लेलिस्ट मिल रही है, पैंसठ वीडियोस हैं उसके अंदर, पैंसठ क्लासेस हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं, ये बिल्कुल मन से जिन बच्चों ने देखा, हजारों हजारों बच्चों ने, टोटल लाखों बच्चे हैं। अगर मैं बात करूं तो आप चाहे कितना भी महंगा पेड कोर्स खरीद लीजिए, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं उसमें भी आपको इतने अच्छे कंटेंट नहीं मिलेंगे जो आपको फ्री में ऑलरेडी अवेलेबल है। तो अभी आपको ये सारे नहीं देखने हैं, लेकिन जहां जहां पर आपको डाउट है वहां वहां पर आप जा सकते हैं। वीडियो के टाइटल से आपको पता लग जाता है, डिस्क्रिप्शन से पता लग जाता है कि कौन से वीडियो में कौन से चैप्टर के क्या कंटेंट मौजूद है। जैसे कोडिंग डिकोडिंग है तो कौन से टाइप की किस वीडियो में है वो टाइटल में मिल जाता है, उसमें आपको दिक्कत है तो आप जा सकते हैं। अगर आप प्रॉफिट एंड लॉस देख रहे हैं तो कौन सी टाइप का कौन सा वीडियो है उसमें जा सकते हैं। ऐसे ही मैथमेटिक्स के लिए बयासी वीडियोस, बयासी क्लासेस <coughs> मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है आपकी किसके लिए, अरिथमेटिक के लिए। ऐसे ही ज्योमेट्री की पैंतीस क्लासेस हैं, हाइट एंड डिस्टेंस की आपकी पांच क्लासेस हैं और आपका ट्रिग्नोमेट्री जो पार्ट है उसकी उनतीस क्लासेस हैं। ये ऑलरेडी अवेलेबल है, आपको कैसे मिलेगा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप प्लेलिस्ट देख लीजिएगा। इसके अलावा मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जो भी कुछ मैंने अलजेब्रा इसमें नहीं डाल रखा, बट अलजेब्रा में कोशिश करता हूं कि आपके इस mock test में अधिकतम कवर कर सकूं जो टाइप्स आने वाले हैं, क्योंकि बहुत ही इजी आता है। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, जो जीके का पेपर है उसके लिए आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी Computer की, जय सारस्वत सर ने करा रखा है। रीजनिंग और मैथ्स तो पूरी मैं खुद ही कराता हूं, इसमें ट्वेल्व क्लासेस मिल जाएंगी। मैं आपको दावे से कह सकता हूं इससे बाहर आपके रेलवेज के इस एग्जाम में Computer से कुछ नहीं आने वाला, आपको इनको जरूर देखना चाहिए। ऐसे ही Science की अगर मैं बात करूंगा तो सुशील सर ने ट्वेंटी क्लासेस ली हुई है, संदीप सर ने ट्वेंटी क्लासेस, टॉप पाँच सौ क्वेश्चंस हैं आपके तीनों सेगमेंट से, आप इनमें जाकर जरूर देखिएगा, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है। देखिए मैं आपको बताऊं, जीवन में यही सबसे सही तरीका होता है कि जो भी इस पल से पहले गुजर गया, जितनी मेहनत, हालांकि देखो मैं थोड़ा सा अगर मैं दिल से बात करूं तो मुझे लगता है ये रिजल्ट बहुत पहले आ सकता था, रिजल्ट बहुत पहले आ सकता था, तो बच्चों का भी माइंड में कब ऐसा बन जाता है, क्या ये mock test में एक महीना दो महीने पहले नहीं करवा सकता था? करवा सकता था, लेकिन मेरी मजबूरी क्या है कि नब्बे परसेंट बच्चों का माइंड मेकअप ही नहीं होता। उन्हें लगता है जब तक हमारा रिजल्ट नहीं आया, कई लोगों को लगता है अरे हम कर लेंगे और बाय the way नहीं हुआ तो नेगेटिव प्रिपरेशन रहती है, दिमाग में अप्रोच रहती है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें, मैं लगातार कह रहा हूं कि आपको सिर्फ ये मानकर कि होगा, आगे की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि तैयारी कभी भी बेकार, कभी भी बर्बाद नहीं होती। अब आगे के लिए आपको क्या करना है, आप आने वाले तीस दिनों के लिए बाकी सारी चीजें आपकी अंतिम प्रायोरिटी में आनी चाहिए। सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम नजर आता है। मैं आपको बताऊं आपको क्या करना है। मेरे कहने से आप डेली बेसिस पर, आप डेली बेसिस पर आज से, अगर मैं बात करूं आज से यानी कि पंद्रह जनवरी से, आज मतलब आज का दिन मिस नहीं होना चाहिए। अगर आप जनवरी में काउंट करते हैं तो सत्रह दिन मिलते हैं आपको, इकतीस का महीना है, सत्रह दिन मिलते हैं। और फरवरी में अगर चौदह से एग्जाम है तो तेरह दिन मिलते हैं आपके, सत्रह दिन मिलते हैं जनवरी में और इतने मिलते हैं आपको फरवरी में, टोटल तीस दिन मिलते हैं। आप अपने आप से ये कमिटमेंट कर लीजिएगा कि तीस दिन में मुझे कैसे भी करके तीस mock test करने ही है विद माइन्यूट एनालिसिस। एक दिन मैं आपको जब mock test शुरू कराऊंगा उसके साथ ही एक दिन मैं आपसे क्लास कर लूंगा पंद्रह बीस मिनट कि आपको mock test कैसे अपीयर करना चाहिए, कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, कैसे उसका एनालिसिस करना चाहिए, कैसे गलतियों को रिपीट नहीं करना चाहिए, क्या आपकी स्मार्ट अप्रोच हो सकती है, कैसे स्पीड आएगी, कैसे एक्यूरेसी मेंटेन होगी और कैसे आपका सिलेक्शन होगा। तो बस आज का अपन इतना ही रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आप इस सेशन को अधिकतम लोगों में शेयर कीजिएगा ताकि सबको इसका फायदा मिले। मैंने आपको अभी अनाउंस क्या किया है, आज सोलह क्लासेस अनाउंस की है मैंने आपकी, सोलह क्लासेस अनाउंस की है। वीक में चार, मंडे ट्यूसडे मैथ्स का mock test और थर्सडे फ्राइडे आपका जो मेंटल एबिलिटी है यानी कि जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, इसका mock test. चार दिन वीक में आपको यह मिलेगा। और बाकी जो चीजें हैं अगर आपको लगा तो बीच बीच में कुछ चैप्टर्स, कुछ और चीजें, कुछ नया, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये मैं सारी चीजें अपडेट करता रहूंगा। आप सेशन को लाइक करके मोटिवेशन चीजों को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि देखिए कुछ भी हो, कोई भी चीज जितनी ज्यादा बात करें कि कोई भी काम करने वाला इंसान मोटिवेट होता है तो काम बढ़िया से बढ़िया करने की कोशिश करता है। आप कमेंट करके मुझे बताइएगा जरूर से कि आप लोगों को इस वक्त किन चीजों की मोस्ट रिक्वायरमेंट है। आपके कमेंट्स के जवाब मैं भले ही ना दे पाऊं, लेकिन सब के सब कमेंट्स को मैं रीड आउट जरूर करता हूं डेली बेसिस पर। चलिए आज के लिए इतना ही। मेरी शुभकामनाएं, असीम शुभकामनाएं। पॉजिटिव रहिए, आगे की तैयारी कीजिए, एक सेकंड को भी बर्बाद मत कीजिए। आप इस पर फोकस मत कीजिएगा कि आपको रिजल्ट पॉजिटिव चाहिए, आप इस पर फोकस कीजिएगा कि आपके रीजनिंग में पैंतीस में से पैंतीस आए, मैथ्स में पैंतीस में से पैंतीस आए और जीके में कोशिश करें पचास में से पैंतालीस आए। आप बोलेंगे सर ये तो एक सौ बीस में से एक सौ पंद्रह हो गए। अरे टारगेट तो बनाओ, आपको पता है ना नब्बे तक कट ऑफ गया है, नब्बे तक कट ऑफ गया है सीबीटी वन में नॉर्मलाइजेशन के बाद में। आप अपने लेवल पर सर्वोत्तम कोशिश कीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर अपन मिलते हैं परसों यानी कि मंडे को मैथ्स के mock test के साथ। mock test के टाइमिंग क्या रहेंगे? टाइमिंग रहेंगे शाम को पांच बजे, फाइव ओ क्लॉक शाम को आपको मंडे, ट्यूसडे, थर्सडे, फ्राइडे ये mock test आपको मिला करेगा। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much session देखने के लिए।